स्टूडेंट्स, हम सैंपल पेपर नंबर तीन को सॉल्व करेंगे इस वीडियो के माध्यम से और ये है आपका हिंदी अ। इससे पहले हिंदी ए के जो आपके दो पेपर्स थे उनको सॉल्व करवा दिया गया है। कंटिन्यू आप जो है इन चैनल पे जितना भी स्टडी कर रहे हैं और कंटिन्यू जो आपको पेपर मिल रहे हैं उनको जरूर सॉल्व करिए। इनमें से जो है आपके सीबीएसई के क्वेश्चन पेपर को डिजाइन किया जाता है, चाहे Half-yearly हो, वार्षिक हो या फिर Pre-Board हो, कोई भी पेपर हो वो इन्हीं में से डिजाइन किया जाता है। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। आपको सबसे पहले एमसीक्यू करने होंगे, आपको पता ही है अच्छी तरह से पैटर्न क्या है। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार बाल श्रम को किस तरह परिभाषित किया गया है वो बताया गया है, काफ़ी चीज़ें उसमें दी गई हैं। अगर आप इस चीज़ को पढ़ लेते हैं उसके बाद आपको सारे SOLUTION समझ में आएंगे। तो आपको इस पेपर का जो है पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इस लिंक को डाउनलोड कर सकते हैं। पहला प्रश्न जो पूछा गया यहाँ पे, गद्यांश के आधार पर बताइए कि बाल श्रम जैसी सामाजिक कुरीति को समाप्त करने के लिए लोगों की सोच कैसी है। अगर आपने पैसेज पढ़ लिया है, आपने डाउनलोड कर लिया है तो आपके आंसर समझ में आ जाएंगे। यहाँ पर जो ग ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा। अकॉर्डिंग टू द पैसेज बाल श्रम को समाप्त करना केवल सरकार का दायित्व है, ये जो है लोगों की सोच बनी हुई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखिए। यहाँ पर पूछा गया है, घरों में, ढाबों में, होटलों में और खानों और कारखानों में अनेक बाल श्रमिकों को काम करता देख भी हम उदासीन क्यों बने रहते हैं। तो यहाँ पर इसका रीजन क्या होगा, अगर आपने पैसेज को पढ़ा है तभी आप इसका आंसर दे पाएंगे। तो हम जो है संवेदना शून्य हो चुके हैं, इसलिए उदासीन बने रहते हैं, न्यूट्रल बने रहते हैं, हमारा कोई एक्शन नहीं होता है। तो यहाँ पे घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीसरा प्रश्न जो है यहाँ पे पद्यांश के आधार पर बताइए कि बाल श्रम को रोकने के लिए सार्थक प्रयास क्यों किए जाने चाहिए। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, बाल श्रम को, बाल श्रम के कारण बच्चों का बचपन छिन जाता है, इसलिए सार्थक प्रयास किए जाने चाहिए। तो यहाँ पे का ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया आपसे, बच्चों को बाल श्रम के लिए क्यों विवश किया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, निर्धनता और भुखमरी के कारण। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही रहेगा, ख ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद पांचवा जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। पांचवें प्रश्न पूछा गया, बाल श्रम जैसे सामाजिक अभिशाप से देश को क्या नुकसान होता है। तो बाल श्रम से देश का आने वाला कल अंधकार की ओर जाने लगता है। तो यहाँ पे घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे दो पद्यांश में से किसी एक का ही आपको उत्तर देना है और यहाँ पर पद्यांश आप देख सकते हैं, इसका पीडीएफ मैं बता चुका हूँ बार बार। जब तक आपके पास क्वेश्चन पेपर नहीं होगा, क्वेश्चन ही नहीं होगा, तो आपको आंसर समझ में भी नहीं आएंगे। इसलिए पहले क्वेश्चन पेपर को पढ़िए, क्वेश्चन क्या है, पैसेज क्या दिया गया है, उसके बाद में जो आंसर्स आपको समझ में आ जाएंगे। तो इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आइए पहले क्वेश्चन इसको देखते हैं। इसमें क्या पूछा गया है, खेतों में दौलत बिक्री होने से क्या तात्पर्य है। तो इसका सही आंसर जो होगा हमारा, खेतों में दौलत बिक्री होने से तात्पर्य ये है कि अच्छी फसल होना, ठीक है ना, यानी कि अच्छी फसल होती है, इसीलिए इसको दौलत के नाम से हम जानते हैं। का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कथन उपयुक्त नहीं है। नहीं पूछा गया है, ये ध्यान रखना है। तो कर्म हीनता का पाठ पढ़ाती है, ये जो है गलत है, कर्महीनता का पाठ नहीं पढ़ाती। तो यहाँ पर जो गलत कथन है उसको हमें चूज करना था, तो यहाँ पे ग ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। तीसरा प्रश्न जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर, भारत ने अपना हृदय किस रूप में बांटा है। तो आंसर क्या हो जाएगा, हमने जो अपना हृदय है उसको दूसरे के प्रति प्रेम प्रदर्शित करके बांटा है। तो यहाँ पे ख ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार देखिए।
प्रस्तुत काव्यांश में किन कलाओं की चर्चा हुई है? अगर आपने कला, ये पूरा का पूरा काव्यांश पढ़ लिया है तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें संगीत, नृत्य, कविता और मूर्ति बनाना आदि की चर्चा हुई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण विशेष्य का युग्म नहीं है? नहीं पूछ रहा है, ध्यान रखना है, हर बार आपसे जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको सही तरीके से उसका आंसर देना होगा। तो कौन सा नहीं है विशेषण विशेष्य युग्म, यानी कि जोड़ा कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछा गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा बंधुता और प्रेम। घ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, विशेषण विशेष्य युग्म नहीं दर्शाता ये। इसके आठवें पार्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से एक पैराग्राफ मिलेगा, पैसेज मिलेगा, इसको पढ़ लेना है और इसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहले प्रश्न की बात करते हैं। पहला प्रश्न जो पूछा गया है, इसमें पूछा गया सुख दुख में मुस्कुराते हुए कैसे रहना चाहिए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धीरज। ठीक है, धीरज से रहना चाहिए, धीरज के साथ रहना चाहिए, का ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा जो प्रश्न है, इसमें पूछा गया आकुल अंतर की पीड़ा किसके लिए सहनी चाहिए? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्र के लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड नंबर, इसमें क्या पूछा गया है? अच्छा, यहाँ पे मातृभूमि और जन्मभूमि खाली स्थान मेरी। तो यहाँ पर उपयुक्त शब्द से खाली स्थान जो है आपको भरना हो, जो भी उपयुक्त शब्द आपको यहाँ दिखाई दे रहा है तो इस खाली स्थान में क्या आएगा इसको आपको बताना है। तो यहाँ पे आ जाएगा शहर और भूमि, यहाँ ग ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, भारत का आँगन, भारत का अंगना कब तक मुस्कुराए? तो यहाँ कब तक मुस्कुराए, तो हमारा आंसर हो जाएगा जीवन भर। तो यहाँ पर पहला ही ऑप्शन का करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करें तो इसका पांचवा जो पूछा गया है, माता के लिए पर्यायवाची छांटिए। तो माता के लिए पर्यायवाची जो हो जाएगा वो हो जाएगा जननी, का ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो तीसरा प्रश्न है इसको देखिए, निर्देशा निर्देशना अनुसार जो है अपना रचना के आधार पर वाक्य भेद जो है पाँच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से चार के उत्तर देने हैं। फटाफट देखते हैं। सबसे पहले निम्न में संयुक्त वाक्य का चयन करना है। तो संयुक्त वाक्य कौन सा है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आप सीधा सीधा देखेंगे, पहला वाक्य जो संयुक्त वाक्य है इसमें जुड़ा गया है, मालिक आया और घोड़ा हिन्हाने हिन्हाने लगा। इसका दूसरा जो क्वेश्चन है, करो या मरो, संयुक्त वाक्य को मिश्र वाक्य में बदल देना है। तो इसका क्या हो जाएगा, तो आप सीधा सीधा यहाँ पर कह सकते हैं यदि नहीं करोगे तो मरोगे। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका, घ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन जो है इसमें देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में सरल वाक्य छांटिए। तो यहाँ पर जो भी ऑप्शन है इसमें से सरल वाक्य आपको बताना है। तो सहवाग गंभीर के साथ खेल रहा है, ये सरल वाक्य हो गया। इसके बाद चौथा जो क्वेश्चन है, वह इस प्रकार चलता ही चलता है जैसे बीमार हो, रचना के आधार पर वाक्य पूछा है। तो वह इस प्रकार चलता है, इसका मतलब क्या है, इसको जोड़ा गया है, मिश्र वाक्य बनाया गया है। तो यहाँ पे आ जाएगा ग ऑप्शन करेक्ट, चौथे क्वेश्चन का आंसर। इसके बाद पांचवा जो क्वेश्चन है इसमें देखिए कॉलम वन से कॉलम टू को मैच करना है। यहाँ पे कॉलम वन को कॉलम टू के साथ सुमेलित कीजिए और सही विकल्प का चयन आपको करना है। पहले हम यहाँ पे कॉलम को ही देख लेते हैं और इनिशियली हमारा कॉलम अगर सही मैच हो गया तो यहाँ पे ऑप्शंस जो हैं वो हम आसानी से जो है बता सकते हैं। तो इसका सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसकी बात करें तो देखिए सत्य बोलो परंतु कटु सत्य ना बोलो, ये कैसा है? तो ये आपका संयुक्त वाक्य है। इसके बाद दूसरा जो पुलिस ने चोर को पीटा, तो ये कैसा वाक्य है? ये बिल्कुल सरल वाक्य है और बचा हुआ ऑटोमेटिकली थर्ड से हो गया। जब मैं छोटा था तब साइकिल खूब चलाता था, तो ये मिश्र वाक्य हो गया। तो अब आप देख सकते हैं पहला जो है आपका उसके साथ दूसरा ऑप्शन आएगा, दूसरे के साथ पहला ऑप्शन आएगा, तो इस तरह से हमारा गा ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो चौथा क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर फिर से आपको वाच्य पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से चार के उत्तर देने हैं। सबसे पहले हम बात करें वाच्य की, तो यहाँ पर जो है आपको कॉलम देखना है, कॉलम को वन और कॉलम टू को अगर सही सेलेक्ट कर लेंगे तो आपका आंसर जो है सही हो जाएगा। तो पहला अगर क्वेश्चन देखें, यहाँ पे क्या लिखा है, गलत भरा हुआ फॉर्म निरस्त कर दिया जाएगा, ये कैसा है? तो कर्मवाच्य बता रहा है। इसके बाद जो है बंदर ने गमला तोड़ दिया, तो बंदर ने गमला तोड़ दिया तो ये क्या हो गया? कृत्यवाच्य हो गया। और इसके बाद में चलो तालाब में तैरा जाए, तो ये भाव वाच्य है, अपना भाव प्रकट कर रहा है, तो इसका मतलब जो है यहाँ पे भी ग ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर, इसमें क्या पूछा गया आपसे, निम्नलिखित वाक्यों में से वाच्य वाला, कर्मवाच्य वाला जो है वाक्य छांटना है। तो कर्मवाच्य किसमें है बस आपको वही बताना है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इसमें हो जाएगा, देखिए ध्यान से, राइट आंसर जो इसका होना चाहिए सेकंड क्वेश्चन का, अभिनय द्वारा कहानी पढ़ी गई, ख ऑप्शन जो इसका करेक्ट हो जाएगा। इसका तीसरा जो प्रश्न है वो देखते हैं, निम्नलिखित वाक्य में कर्मवाच्य बनाइए, निम्नलिखित वाक्य से कर्मवाच्य। अच्छा, यहाँ पे वाक्य लिखा है मैं यह कविता नहीं पढ़ सकूंगा, तो इससे कर्मवाच्य में अगर हम परिवर्तित करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, हमारा आंसर हो जाएगा मुझसे यह कविता नहीं पढ़ी जा सकेगी, यहाँ पे ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौथा जो क्वेश्चन है इसमें देखिए क्या पूछा गया है, आओ चला जाए, इस वाक्य में वाच्य जो है भाव प्रकट कर रहा है, तो यहाँ पे भाववाच्य जो हो जाएगा, ख ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। पांचवा प्रश्न जो है इसमें पूछा गया है निम्नलिखित वाक्यों में से कृत्य वाच्य वाला वाक्य है, तो कृत्य वाच्य वाला कौन सा वाक्य आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो बच्चों ने खाना खाया, ये है आपका कृत्य वाच्य। इसके बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे पांचवा जो क्वेश्चन है, निर्देशानुसार पद परिचय पर आधारित पांच प्रश्नों में से चार के उत्तर देने हैं। यह छात्र बहुत समझदार है, इस वाक्य में रेखांकित पद का सही पद परिचय जो है आपको बताना है। रेखांकित शब्द का सही पद परिचय जब आप लिखोगे तो इसका क्या हो जाएगा हमारा संज्ञा जातिवाचक एक वचन पुल्लिंग कर्ता कारक, ख ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। दूसरे प्रश्न की बात करें तो इसमें पूछा गया मैं पंकज से पंकज से जयपुर में मिलूंगा, इस वाक्य में रेखांकित पद का सही पद परिचय जो है ये क्या है बता रहा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा पुल्लिंग एक वचन और अधिकरण कारक का ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन का। थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ आपसे पूछ रहा है रजनी पत्र पढ़ती है, इस वाक्य में रेखांकित पद का सही पद परिचय जो हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा एक वचन पुल्लिंग कर्म कारक, तो है ख ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, घ ऑप्शन। चौथा जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं तो चौथे में लिखा गया है सैनिक अपने कर्तव्य पर मर मिटेंगे, इस वाक्य में रेखांकित पद का सही पद परिचय जो है आपको बताना है, तो इसका हो जाएगा हमारा संज्ञा भाववाचक एक वचन पुल्लिंग और अधिकरण कारक, ग ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं, पांचवा क्वेश्चन जो है इसमें वह किसे पढ़ रहा है, इस वाक्य में रेखांकित पद का सही पद परिचय जो है आपको बताना है। तो वह किसे पढ़ रहा है? तो ये कैसा है? प्रश्नवाचक सर्वनाम उभयलिंगी एक वचन कर्म कारक, यानी कि का ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पे। तो सिक्स नंबर में देखिए क्या पूछ रहा है आपसे। अलंकार आधारित पाँच प्रश्नों में से आपको कोई भी चार जो है प्रश्न के उत्तर आपको देने हैं। तो पहला जो प्रश्न दिया गया है, इस पंक्ति में उपयुक्त अलंकार जो है आपको बताना है। तो अगर पहले पंक्ति को आप देख रहे हैं तो इसमें श्लेष अलंकार जो है आपका दिया गया है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, इसमें जो है आपकी पंक्ति दी गई है, इस पंक्ति में उपयुक्त अलंकार कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर जो हो जाएगा हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार, तो हमारा खा ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद तीसरा प्रश्न जो है इसमें क्या बता रहा है, ये देखिए तीसरा प्रश्न फिर से आपको वर्ड दिया गया है। प्रश्न पत्र मैंने आपको दे दिया था, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ लिंक अवेलेबल है, पीडीएफ को डाउनलोड करके सारे प्रश्नों को पढ़ना, तभी आपको समझ में आएगा। मैं आंसर्स फटाफट बताते जा रहा हूँ और जो भी आपके पेपर्स हैं जल्द से जल्द अवेलेबल करा दूंगा, ताकि आप लोग जो है इनको पढ़ करके अपने आप को तैयार कर लें। कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट जो है यहाँ से पेपर बनाया जाता है सीबीएसई का। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं इन पंक्ति में अलंकार आपको बताना है, पंक्ति आपने देख ली है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इसमें है उत्प्रेक्षा अलंकार, खा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौथा जो प्रश्न है इसमें आपसे पूछा क्या गया है, वही सेम पंक्तियां दे रखी हैं, इन पंक्तियों में आपको अलंकार बता देना है। तो इसमें अलंकार जो हो जाएगा आप देख सकते हैं, अगर ढंग से आपने पंक्ति को पढ़ी है तो इसमें मान मानवीय झलक जो है झलक रही है, तो मानवीकरण अलंकार ग ऑप्शन जो इसमें करेक्ट हो जाएगा। पांचवें प्रश्न की बात करें तो यहाँ पर फिर से पंक्तियां हैं, इस पंक्तियों में अतिशयोक्ति अलंकार है, यानी कि घ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का। इसके बाद जो है आपका पठित पाठ के आधार पर प्रश्न जो आएंगे उसकी बात करें तो यहाँ पर आपका जो है पठित पद्यांश दिया गया है और इस पर बहुविकल्पीय प्रश्न जो है उनको पढ़ करके अब आराम से आप देख सकते हैं कि ये कहाँ से पैसेज लिया गया होगा। आ, आपको एकदम याद होना चाहिए कि पैसेज कहाँ से आ रहे हैं। यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट महंगा होने पर भी क्यों खरीदा, तो इसका रीजन क्या हो जाएगा, तो प्राकृतिक दृश्यों को निहारने के लिए, भीड़ से बचने के लिए और एकांत में चिंतन करने के लिए। तो उपयुक्त सभी सही ऑप्शन हैं इसके। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवाब साहब की आंखों में लेखक को क्या दिखाई दिया, तो नवाब साहब की आंखों में जो है असंतोष झलक रहा था लेखक के अनुसार, तो का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है नवाब साहब के सामने तौलिए पर क्या रखा था, तो सभी को अच्छी तरह से पता है कि वहां पर जो है हीरे रखे थे, तो यहाँ का ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। चौथे क्वेश्चन की बात करें, कौन सी बात कौन सी बात लेखक के अनुमान के प्रतिकूल थी, तो कौन सी बात थी वो प्रतिकूल, तो यहाँ पर जो है उस डिब्बे में एक सफेद पोश नवाब बैठे थे, ये अनुमान जो है उसका बिल्कुल प्रतिकूल थी, अनुकूल नहीं थी, प्रतिकूल थी। उसके बाद में जो है आपका पांचवा प्रश्न इसमें पूछा गया है, सफेद पोश शब्द से लेखक क्या संकेत कर रहा है, तो लेखक क्या संकेत कर रहा है ये आपको बताना है। तो वो सीधा कहता है वे सभ्य और भद्र दिख रहे थे, इसके ऊपर जो है ये संकेत कर रहा है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न है गद्य पाठों के आधार पर, फिर से आपको पाठ के आधार पर ही प्रश्न पूछा गया है। पहला जो है परिश्रम पूर्वक लिखे शब्दकोश से लेखिका के पिता को क्या प्राप्ति हुई, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर जो है लेखिका को क्या प्राप्ति हुई पूछ रहा है, तो यश और प्रतिष्ठा की प्राप्ति हुई थी, तो यहाँ घ ख ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद इसका दूसरा क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें क्या है, बालाजी के मंदिर तक जाने का कौन सा रास्ता अमीरुद्दीन को पसंद था? तो वो कौन सा रास्ता था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा इसमें इसमें आ जाएगा रसूलन बाई बलू बतूलन बाई के घर से होकर जाने वाला रास्ता। तो यहाँ पे जो है आपका ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न है नौवा, उसकी तरफ़ मूव करते हैं। नौवे प्रश्न में देखते हैं, यहाँ पे पठित पद्यांश दिया गया है, इसको पढ़ लेंगे और इसके बाद में प्रश्नों के उत्तर देंगे। पहला प्रश्न जो पूछा गया है, कवि ने यहाँ अपने जीवन को किस पक्ष का, अपने जीवन का किस पक्ष का जो है उल्लेख किया है? तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? हमारा हो जाएगा दुख के पक्ष का, यानी कि दुखद पक्ष का। तो यहाँ पर जो है आपका ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा जो प्रश्न है, इसमें पूछा गया है, पत्तियों का मुरझाना किस ओर संकेत करता है? तो क्या हो जाएगा आंसर? ढलती उम्र और जीवन के आनंद की समाप्ति की ओर ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीसरे प्रश्न की बात करते हैं। तीसरे प्रश्न में आपसे पूछा गया मधुप किसे कहा गया है? तो मधुप जो है यहाँ पर कहा गया है मन रूपी भौरे को। तो यहाँ पे जो है आपका आंसर क्या हो जाएगा? मन रूपी भौरे को का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो चौथा प्रश्न है, कवि ने गागर रीति किसे कहा है? तो यहाँ पर क्या आंसर होगा आपका? गागर रीति जो है अपने रिक्त जीवन को कहा है। घ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। पाँचवें प्रश्न की तरफ़ मूव करते हैं। पाँचवें प्रश्न में क्या पूछा गया आपसे? कवि के सरल स्वभाव के कारण किसने धोखा दिया है? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा मित्रों ने। तो ख ऑप्शन जो इसका करेक्ट हो जाएगा। दसवें प्रश्न की तरफ़ मूव करते हैं। यहाँ पर जो है आपको पद पाठ के आधार पर दो विकल्पीय प्रश्न है और दोनों को उत्तर देना है। भ्रमर गीत में किसके माध्यम से उद्धव पर व्यंग किया गया है? तो भ्रमर गीत में जो है भ्रमर के माध्यम से अर्थात भंवरे के माध्यम से किया गया है। तो हमारा जो पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा जो है यहाँ पे पूछा क्या गया है आपसे देखिए। नाथ शंभु धनु भंज निहारा में नाथ शब्द का प्रयोग हुआ है। किसके लिए हुआ है ये नाथ शब्द का प्रयोग? तो यहाँ हो जाएगा परशुराम के लिए। तो यहाँ पे ग ऑप्शन है इसका करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट जो ख पार्ट है, जिसमें वर्णात्मक प्रश्न है, फटाफट देख लेते हैं। वर्णात्मक प्रश्न प्रश्न में पहला पूछा गया, यदि हालदार साहब को नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा नहीं मिलता तो उनके मन में किस प्रकार के भाव आता, ये आपको बताना है। मैंने यहाँ पे सिंपलेस्ट वर्ड में सभी के आंसर्स दिए हैं, तो पहले क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पे देख लेंगे। दूसरा प्रश्न है, लेखक ने फादर कामिल बुल्के की याद को यज्ञ की पवित्र अग्नि क्यों कहा है, ये आप आंसर दे सकते हैं। आंसर मैंने कंप्लीट कर दिया है यहाँ पे। नेक्स्ट जो पार्ट है, इसमें कौशल्यान जी के अनुसार सभ्यता के अंतर्गत क्या क्या समाहित है, ये भी आप आंसर यहाँ से नोट करेंगे। इसके बाद में घ पार्ट है, जो कॉलेज के प्रिंसिपल ने मन्नू भंडारी के पिता को किस कारण से बुलाया था, समझाइए। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको पहले मॉडल पेपर में कराया हुआ है। इसके बाद में पद पाठों के आधार पर जो है आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं, जिसमें आपसे पूछा गया है गोपियों गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात जो है कही है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे हमने आंसर दे दिया है। लक्ष्मण के व्यंगमय शब्दों से परशुराम के व्यक्तित्व की कौन सी विशेषताएँ अभिव्यक्त हुई हैं, ये आपको बता देना है। इसके बाद में भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखाऊं में पंक्ति में कवि क्या कहना चाहता है, तो यहाँ पर मैंने उसका आशय स्पष्ट कर दिया। जितना आंसर लिखा है इससे ज्यादा आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है और सिंपलेस्ट वर्ड में लिखा गया है। उत्साह कविता में निराला जी ने विद्युत छवि उर में कवि नवजीवन वाले कथन से क्या कहना चाहा है, तो उसको भी हमने यहाँ समझा है दो पंक्तियों में। उसके बाद नेक्स्ट जो थर्टीन है, पूरक पाठ्य पुस्तक जो आपका सप्लीमेंट्री है, उससे जो क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, तो यहाँ पे तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के आंसर देना है। पहला जो है आपको इसमें जो पूछा गया है, मूसन तिवारी द्वारा बाल मंडली की शिकायत के बाद पाठशाला में भोलानाथ के साथ में कैसा व्यवहार हुआ और उसके पिताजी के द्वारा किस प्रकार घर लाया गया, इस घटना से बच्चों की किस मनोवृत्ति का पता चलता है, माता के अंचल पाठ के आधार पर जो स्पष्ट करना है, तो हमने यहाँ पे स्पष्ट किया हुआ है। उसके बाद में दूसरा पाठ है, जितेंद्र नार्गे ड्राइवर के साथ साथ कुशल गाइड की भी भूमिका खूब ही बखूबी निभा रहा था। आपकी किसी भी यात्रा में गाड़ी चलाने वाला गाइड भी हो तो जित जितेन के चरित्र की तुलना करते हुए अपने अनुभव जो लिखना है। सीधी सीधी बात, आपने किसी यात्रा में जो है आपका गाड़ी चलाने वाला ड्राइवर है, उसको जितेन नार्गे के अनुभव के साथ में उसके जो, उसके अंदर जो व्यक्तिगत क्वालिटीज़ थी उस चीज़ को आपको यहाँ पे थोड़ा सा दर्शाना है, तो मैंने उसको दर्शाया हुआ है। आप इसको पढ़ेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट पार्ट है हिरोशिमा की घटना, विज्ञान का भयानतम जो है भयानकतम दुरुपयोग है, तो इसकी दृष्टि में, आपकी दृष्टि में विज्ञान का दुरुपयोग कहाँ और किस तरह हो रहा है, तो आपको बता देना है या हुआ है, तो यहाँ पर हमने इसका आंसर जो है दिया गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे क्या पूछा गया है, तीन विषयों में से किसी एक पर जो है अनुच्छेद लिखना है। अनुच्छेद में इन सभी चीज़ों को आपको मेंशन करना होगा, जिसमें आपका संकेत बिंदु जो है जंक फूड क्या होता है, युवा पीढ़ी और जंक फूड और जंक फूड खाने के दुष्परिणाम, ये सारा का सारा मैंने आपको जो है यहाँ पे लिखा है और बहुत अच्छे और साधारण शब्दों में लिखा गया है। महानगरीय भीड़ भाड़ और मेट्रो, इसमें भी यातायात और भीड़ भाड़ प्रदूषण की समस्या में मेट्रो रेल की भूमिका और मेट्रो के लाभ, ये सारी चीज़ें इंक्लूड करेंगे हम। तो यहाँ पे हमने लिखा है जो इसमें सब कुछ इंक्लूडेड है, आप इसको आराम से नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पार्ट है स्वच्छ भारत अभियान, आप जानते ही हैं महात्मा गांधी के लिए, महात्मा गांधी का जो आपका एक सौ अड़तालीसवां जन्मदिन दिवस था उस समय इसको शुरू किया गया था। उसी में आपको जो है आरंभ और उदय और छात्र और सरकारी कर्मचारियों का सहयोग और जनसाधारण को प्रेरित करना और वेस्ट मैनेजमेंट तकनीक को बढ़ावा देना, ये सारी चीज़ों को सम्मिलित करना होगा। तो आप अनुच्छेद जो है इस तरह से लिखेंगे जो हमने यहाँ पे लिख दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, किसी प्रख्यात समाचार पत्र के संपादक के नाम जो है सौ शब्दों में एक पत्र लिख करके आरक्षण व्यवस्था में जो सुधार है उसकी प्रशंसा कर देनी है। आप अपना एड्रेस डालते हुए और जो जिस भी संपादक महोदय को लिख रहे हैं उसका लिखेंगे और उसके बाद में आपको मेंशन कुछ नहीं दिया है तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं, विषय जरूर मेंशन करेंगे। उसके बाद जो भी आपको प्रशंसा करनी है, जो शब्द आपको उपयोग करने हैं वो यहाँ पे लिखा गया है, इसी तरह से आप प्रशंसा पत्र लिखेंगे और धन्यवाद करते हुए अपना नाम लिख देंगे। इसी के अथवा पार्ट में अगर आप वो नहीं करना चाहते तो ये कर सकते हैं, आपका मित्र जो है शिमला में रहता है, आप उसके आमंत्रण पर जो है ग्रीष्म यानी कि छुट्टी बिताने के लिए वहाँ गए और प्राकृतिक सौंदर्य का खूब आनंद उठाया। घर वापस लौटते समय कृतज्ञता व्यक्त करते हुए जो है आपको मित्र को सौ शब्दों में एक पत्र लिखना है, तो आप सीधे सीधे उसका एड्रेस जो है डालेंगे और अपना मित्र को जो है धन्यवाद करते हुए लिख देंगे। पर्सनल लेटर में आप अपना एड्रेस नहीं डालेंगे, ठीक है, आप, आपका एड्रेस जो है नहीं आएगा, केवल उसी का आएगा जिसको आप भेज रहे हैं। पर्सनल लेटर की बात कर रहा हूँ, इसको हम इनफॉर्मल लेटर भी बोलते हैं, तो इस तरह से इस लेटर को आप लिखेंगे। अगला जो पार्ट है यहाँ पर जो है आपका नाम सज्जन सिंह है, आप म्यूर मोटर्स कंपनी में जो है मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की आवश्यकता है, तो आपको क्या करना है, टाइम्स ऑफ इंडिया में इस पद हेतु विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। आप नौकरी की तलाश में हैं, अतः आप जो है इस पद पर नियुक्त, नियुक्ति पाने के लिए जो है आपको क्या करना है, सव्रत यानी कि आपको सीधा सीधा बायोडाटा बनाना है। तो बायोडाटा में आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, वर्तमान पता, ये सारी चीज़ें पहले लिखेंगे। हमेशा कोई भी बायोडाटा आए तो आप इन सब चीज़ों को अपना पता, telephone number, mobile number, email address, ये चीज़ें लिखने के बाद में आप जो है अपनी शैक्षिक योग्यताएं बताएंगे कि आपने पढ़ा क्या क्या है। तो इस तरह से टेबल बनाएंगे और टेबल में जो भी आपने दसवीं करी है, बारहवीं करी है, जो अपनी मर्जी से आप बनाना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ें उसमें डाल देंगे। ध्यान रखना है कि आप किस चीज़ के लिए जो है यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं। ध्यान रखना है कि आप जो है मयूर मोटर्स कंपनी में मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, तो उसी हिसाब से जो है आपकी डिटेल होगी ना नीचे एकेडमिक के बाद में, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। ये चीज़ आपको मेंशन करनी होगी। अगर कोई अन्य योग्यता है उसको और कोई उपलब्धि आपने हासिल करी है उनको, और जो है आपनी गतिविधियां या फिर आपके जो होते हैं हॉबीज़ बोलते हैं, वो चीज़ ज़रूर आप मेंशन कर देंगे। उसके बाद में कुछ भी संदर्भित व्यक्ति जिससे कि आपके बारे में पूछना चाहे अगर कंपनी, तो उनसे पूछ सकती है, तो उनके नाम एड्रेस जो है आपको लिख देने हैं अपनी मर्जी से, आपके स्कूल का या अपने प्रिंसिपल का, अपने चाचा का, किसी का भी नाम डाल करके इस तरह से लिख सकते हैं। और फिर नीचे आप डेट डाल करके, स्थान डाल करके और अपना नाम और हस्ताक्षर लिख देंगे। तो इस तरह से आपका जो सवरत यानी कि आपका जो रिज्यूम है वो मिल जाएगा। इसके बाद अथवा पार्ट में है ध्वनि प्रदूषण की समस्या से अवगत कराते हुए नगर योजना अधिकारी को जो है आपको 80 शब्दों में एक ईमेल लिखना है। तो ईमेल में पहले अपना एड्रेस, उसके बाद में जिसको भी आप लिख रहे हैं उस योजना अधिकारी का एड्रेस, और सब्जेक्ट जरूर लिखेंगे ध्वनि प्रदूषण पर रोक लगाने हेतु, क्योंकि ये ध्वनि प्रदूषण की बात हो रही है। सब्जेक्ट लिख करके फिर जैसे आप एप्लीकेशन लिखते हैं वैसे लिख देंगे। जिसको लिखना है वो नगर योजना अधिकारी का नाम लिख देंगे, जो भी आपको मेंशन किया गया पेपर में, यहाँ पे क्वेश्चन पेपर में उसी को मेंशन करना है। उदयपुर जयपुर है आपका, फिर महोदय लिख करके आप जो है अपनी सारी चीज़ें जो है उसमें चिंता व्यक्त करके थोड़ा सा पैराग्राफ बना के इसको एप्लीकेशन टाइप में लिख देंगे और फिर आप नीचे प्रार्थी करते खत्म कर देंगे। इसके बाद में एक आप बाल पेनों की एक कंपनी जो जिसका नाम सफल नाम से बाजार में आई है, उसके लिए एक आकर्षक विज्ञापन जो आपको तैयार करना है, तो कुछ इस तरह का आप विज्ञापन तैयार कर सकते हैं। पेन आप अपनी मर्जी से ड्रॉ कर लें इस तरह का। अब आ गया है सफल पेन इस तरह से करते हुए, और जो लिखे वो सफल हो जाए, अब ना किसी से मात खाएं, इस तरह से आप स्लोगन जरूर देंगे। और कुछ भी आप जो बोल्ड लिखते हैं, शानदार नोक, जानदार लिखावट और बेहतर ग्रिप, इस चीज़ों को आप बॉक्स में बंद करना चाहें तो इस तरह से थोड़ा सा सजा करके जो विज्ञापन होता है उसको थोड़ा सा अच्छे तरीके से, पाँच रुपये के पेन के साथ एक रिफिल भी फ्री, ये चीज़ लिख करके और नीचे कम दाम में बेहतर क्वालिटी का वादा, इस तरह से आप जो है पूरा का पूरा अपना कॉन्टैक्ट बता देंगे। इस तरह के विज्ञापन मैं बता चुका हूँ। अथवा पार्ट में जो है आपका, इसमें जो है आपको दिवाली पर मित्र को शुभकामनाएं देते हुए, अपने मित्र को जो है शुभकामना देते हुए एक संदेश जो है यानी कि नोटिस तैयार करना है, संदेश लिखते हुए, ठीक है, सीधा सीधा संदेश लिखेंगे क्योंकि मित्र को देना है। अपडेट लिखेंगे और समय जरूर मेंशन करेंगे। उसके बाद में प्रिय मित्र लिखते हुए आप दिवाली के संदेश को लिखते हुए और अपना कोई अगर आपको शायराना अंदाज अगर याद है तो उस दिवाली के बारे में छोटा सा एक कोट जो है छोटा सा डाल सकते हैं इस तरह से, और उसके बाद में खत्म कर देंगे। तो ये रहा आपका पूरा पेपर जिसका SOLUTION हमने देखा। और मेरिट, जो मेरिट मिशन है आपका 2022-23 का, वो हमने चालू कर दिया है। अभी तक हिंदी ए के जो है हमने लगभग तीन वीडियो डाल दिए हैं, हिंदी बी के भी तीन वीडियो डाल दिए हैं, एसएसटी का एक वीडियो डाल दिया है, आने वाले हैं एसएसटी के नेक्स्ट वीडियो। इसके अलावा जो है आपका इंग्लिश के आने वाले हैं, इंग्लिश भी आ जाएगा। इसी तरह से इनके लगभग लगभग दस दस जो है, पहले मैं स्टार्टिंग में आपको दस दस वीडियोस दे रहा हूँ, इनको आप तैयारी करें और इनसे बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिली होगी। अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much, have a good day.